इस घट्टा में नक्सलियों ने जवानों के दो दर्जन से अधिक हत्वानों यार भी लूट लिये यहां तकि नक्सलियों ने जवानों की जूते कपड़े भी नहीं छोड़े चतिस घट्ट में बीते दस दिनों के अंदर यह दूसरा बड़ा हमला बताया जा रहा है इस खबर पर जाता जानकारी के लिए वरिष्ट सायोगी मनोज नरायन सिंग फोन लाइन पर मौजूद है मनोजी इस पूरे घटना को हम अगर देखना चाहें और इस बारे में बात करना चाहें तो क्या लगता है कि एक पकड़ जो होती है चतिस घटन नक्सलियों के खिलाफ या कमजोर होती जा रही है क्या पारे मनोजूर अगरी जो घटना ख़ती है वीजापूर जो सिमाच चुत्र है बिजापूर जिला और सुप्मा जिलाज का जो सिमाच चितर है सुप्मा में जो इनकांटर हुआ है नक्सलियों और अश्चा बलों के बीषिमें अभी जो आज का जो अभी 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 है वो बस्तरचित के D.I.D. सुन्दराजी ने बताया है कि D.I.D. के 8 जवान, C.R.P.S. कोब्रा बडालियन के 7 जवान, C.R.P.S. के 6 जवान और C.R.P.S. के बस्तरिया बडालियन का एक जवान का शौब बरामद हो चुका ह कुल 22 जवान परामद हो चुका है और एक जवान कोब्रा बडालियन अभी भी लापता है और जिस तरह से पुपेद पर घेला जो चतित जवान के 7 है उन्होंने कहा है कि नक्सलियों की भी काफी चती हुई है चार घंटे तक इंकाउंटर हुआ और जो भी जवान धायल है वह भी खतने से बाहर है लेकिन अगर यह देखा जाया तो पूरे मामने को देखा जाया तो यह 36 गर नक्सलियों का गढ़ रहा है और होम डिपार्टमेंट नक्सलियों पर नकेल खतने की शुरुआत कर दी है तो जाहिद सी बात है कि हाला कि यहां पर कहीं ने कहीं वाल्ट दो पर माना झायगा सुरच्छा पडलों का गीर्ट गरत शुरुए तो दिन अपरेल के पास पहले सी रख्शा जरशी यह तैसे सुर्ग्षा ज़सियों की तैयारियों का इंपुद मिल गया था लेकिन यह कहा जार रहा है कि हुआ पर सब्छा बोलों से कारवादी में देर बड़ी चुक है परशासन की उरसे, इसे मान सकते हैं? बड़ी चुक है परशासन की उरसे, इसे मान सकते हैं? बड़ी चुक है परशासन की उरसे, इसे मान सकते हैं? बड़ी चुक है परशासन की द्वारा इनक्सलियों परणकुष लगाने के लिए। क्या कुछ किया जारा है? क्योंकि वहाँ पर जो सुक्मा में जब पुलिस बैंटी सर्थ अभ्यान के लिए या फिर जब इंपूट मिले थे कि नक्सलियों वहाँ पर मौझूद है, तो वहाँ पर पुलिस गई तो पूलिस से कहा या तो वहाँ पर प्री प्लैंड होकर के नहीं गये, रन निश्य के लगे नक्सलियों और उसमें घठना को अंजाम एक आखरी सवाल आपसे बनो जी जार्खंट में भी जार्ट से सटा हुआ तमाम राज्य हैं तो जार्खंट जैसे राज्यों में कितना बड़ा खत्रा मन रा रहा है नक्सलियों का? कि जहां गहां पर जनगरी है और जहां पर पहाडी एरियों के लियूइन बना गटता है वियार में, pumpkin, Tin जमुकोटे से सता हुआ है वहजग पुरा पहारी और कुछ του नग्सलियों के पारीटों के प्रभाशिय। और घतनाओं को अंजाम देते रहते हैं तो इत्रव सिकाया जाए तो घारिखंड में जो नक्सली है वो अभी वी सक्रिये अभी हैं और बिहार में वह पुछाता कंट्रोल कर लिया गया है क्यूकि मुखे धारा में कीई बात किये थे रहे हैं मुझ के धारा में जोडने के लिए तो एक ये रास्ता बहुत ही चतिक रास्ता ये प्रतीज होता है और इससे साइब और भी सरकार है उनको शिच्छा भी लेनी चाहिए कि नितीश कुमार ने बिहार में इसमें बड़े नक्सली बटसो को उन्होंने भग कर लिया मुझ के धा काम जानकारिक लें शुक्री आपका तो आपको बता दें फिलहाल कि एक बड़ा हमला इसे कह सकते दूसरा दस दिनों के भीतर नक्सलियों का दूसरा सबसे बड़ा हमला चछतिस गड़ में हुआ है जहां तेश जवानों के शहीद होने की बात सामनी आए जिस पर तमाम बड़े नेताओं ने पिया मोदी ने राश्पटी डामनाद कोवी ने सियम रितिस सुवेत अम्यत्रशा तमाम बड़े नेताओं ने स्रधांजर दिये है और शहीदों के परिशनों के प्रती समवेधना भी प्रकट की और कहा है कि उनकी यह कुर्बानी बेकार नहीं जाने वाली है